हेलो दोस्तों, welcome to Advut Rajneeti। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हिंदू धर्म गुरु kalicharan maharaj के बारे में। Kalicharan Maharaj ने छत्तीसगढ़ में आयोजित एक कार्यक्रम में हमारे राष्ट्रपिता mahatma gandhi के बारे में बहुत ही आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया जा चुका है। सो फ्रेंड्स, आज हम इस पूरे टॉपिक पर डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं उस घटना के बारे में जिसकी वजह से Kalicharan Maharaj इंडिया के सारे न्यूज चैनल्स और social media पर एक trending टॉपिक बने हुए हैं। तो दोस्तों, हुआ यूं कि छत्तीसगढ़ की राजधानी Raipur में 25 और 26 दिसंबर को एक धर्म संसद आयोजित की जाती है, जिसमें हिंदू धर्म के बड़े-बड़े संत और धर्म गुरु हिस्सा लेने और अपने विचार व्यक्त करने के लिए पहुंचते हैं। इस कार्यक्रम का हिस्सा Kalicharan Maharaj भी होते हैं और Kalicharan Maharaj अपने भाषण के दौरान भारत के राष्ट्रपिता mahatma gandhi पर एक बहुत ही अभद्र टिप्पणी करते हैं और mahatma gandhi के हत्यारे nathuram godse को mahatma gandhi की हत्या करने के लिए धन्यवाद भी करते हैं। इस वीडियो के वायरल होने के बाद congress leader pramod dubey Kalicharan Maharaj के खिलाफ Raipur पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज करवाते हैं, जिसके बाद Kalicharan Maharaj को ढूंढने के लिए Raipur पुलिस की तीन टीमें महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और दिल्ली रवाना कर दी जाती है। Kalicharan Maharaj को खजुराहो से 25 किलोमीटर दूर बागेश्वरी धाम के पास एक किराए के मकान से सुबह 4 बजे गिरफ्तार कर लिया जाता है। सो फ्रेंड्स, अब बात ये आती है कि Kalicharan Maharaj है कौन। Kalicharan Maharaj का असली नाम अभिजीत धनंजय सारंग है और ये महाराष्ट्र के akola डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। Kalicharan Maharaj के फादर की एक मेडिकल शॉप है और Kalicharan Maharaj 8वीं क्लास तक पढ़े हुए हैं। 2020 में Kalicharan Maharaj का एक यूट्यूब वीडियो काफी वायरल हुआ था, जिसमें वे shiv tandav स्तोत्रम गाते हुए दिखाई दे रहे थे और इस वीडियो के बाद Kalicharan Maharaj को पूरे देश में काफी पॉपुलैरिटी भी मिली थी। अभिजीत सारंग के Kalicharan Maharaj बनने के पीछे भी एक रोचक कहानी है। Kalicharan Maharaj के अकॉर्डिंग एक एक्सीडेंट के दौरान उनके दोनों पांव 90 डिग्री तक मुड़ गए थे और उनके पांव की हड्डी भी टूट चुकी थी, पर उसी वक्त मां काली ने उन्हें दर्शन दिए और उनके पांव खींचकर उनकी टूटी हुई हड्डी भी ठीक कर दी थी, जिसके बाद Kalicharan Maharaj बिना सर्जरी के ठीक हो गए थे। इस इंसिडेंट के बाद अभिजीत खुद को मां काली का पुत्र बताने लगे और उन्होंने अपना नाम बदलकर कालीचरण रख लिया। इतना ही नहीं दोस्तों, Kalicharan Maharaj ने पॉलिटिक्स में भी अपने हाथ आजमाए हैं और उन्होंने akola म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शंस भी लड़े थे, जिसमें उन्हें हार मिली थी। kalicharan maharaj ने अपनी की हुई टिप्पणी पर अभी तक खेद नहीं जताया है और उन्होंने यहां तक कहा है कि चाहे उन्हें फांसी क्यों ना हो जाए पर वे अपने शब्दों पर अडिग रहेंगे। इससे पहले भी kalicharan maharaj ने कई कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स दिए हैं। इससे पहले उन्होंने WHO को फ्रॉड बताते हुए WHO और वैक्सीन कंपनीज के बीच साठगांठ होने के आरोप WHO पर लगाए थे। इस पूरे मामले ने राजनीतिक मोड़ भी ले लिया है। छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने ट्वीट करके kalicharan maharaj के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने के आदेश दिए हैं, तो वहीं कई bjp लीडर्स kalicharan maharaj के सपोर्ट में दिखाई दे रहे हैं। सो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जय हिंद, जय भारत।